अगर आप भी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर भर्ती के लिए इंतज़ार कर रहे हैं तो इस वीडियो को आप ज़रूर वॉच करिएगा। महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा महिला और पुरुषों के लिए 3500 पदों पर भर्ती निकलने जा रही है। यह भर्ती क्लर्क और सुपरवाइजर के पदों पर निकाली जाएगी। अगर आप भी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर या फिर क्लर्क के पदों पर ऑनलाइन आवेदन करने के इच्छुक हैं, नौकरी प्राप्त करने के इच्छुक हैं, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि हम आपको इस भर्ती की संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। योग्यता क्या चाहिए होगी, क्लर्क के लिए कितनी योग्यता और सुपरवाइजर के लिए कितनी योग्यता चाहिए होगी, कब यह भर्ती होगी, संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। और साथ ही आपको यह भी बताया जाएगा कि जो आंगनवाड़ी सुपरवाइजर भर्ती कराई जाएगी यह किन किन जिलों में कराई जाएगी। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देते हैं। दोस्तों, आंगनवाड़ी सुपरवाइजर भर्ती को लेकर बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। काफ़ी लंबे समय से आंगनवाड़ी भर्ती को लेकर इंतज़ार किया जा रहा था कि यह भर्ती कब होगी, लेकिन दोस्तों बताया जा रहा है कि वह इंतज़ार की घड़ी अब समाप्त हो चुकी है। अब यह भर्ती होने जा रही है। इस भर्ती में महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर पाएंगे। चाहे आप क्लर्क के लिए आवेदन करना चाहते हैं या फिर सुपरवाइजर के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप आसानी से कर पाएंगे। दोस्तों, आवेदन इसमें आप केवल और केवल ऑनलाइन माध्यम से ही कर पाएंगे। और आपको बताना चाहेंगे कि यह भर्ती, जैसे हमने शुरुआत को ही बताया है, शुरुआत में ही बताया है कि 3500 पदों पर यह भर्ती कराई जाएगी और इन 3500 पदों में दोस्तों सुपरवाइजर के भी पद होंगे और क्लर्क के भी पद शामिल है।
वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस भर्ती में क्या-क्या आपको आवेदन, यानी कि क्या-क्या आपको दस्तावेज चाहिए होंगे और कैसे आप आवेदन कर सकते हैं, वह सभी जानकारी दी जाएगी। और किन जिलों में निकाली जाएगी यह भर्ती, किन जिलों में नहीं निकाली जाएगी, उसके बारे में भी हम आपको डिटेल वाइज जानकारी देने जा रहे हैं। दोस्तों, महिला एवं बाल विकास विभाग द्वारा सुपरवाइजर और क्लर्क भर्ती के लिए कुछ महत्वपूर्ण यहाँ पर योग्यता निर्धारित की गई है। दस्तावेज नियम भी निर्धारित किए गए हैं, जिसके अंतर्गत आप ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। अगर आप ध्यान से सुनिएगा, अगर आप क्लर्क के पदों पर आवेदन करना चाहते हैं तो आपकी जो योग्यता होनी चाहिए वह बारहवीं पास की होनी चाहिए, यानी कि क्लर्क के लिए बारहवीं पास होना अनिवार्य है। वहीं दोस्तों, आप सुपरवाइजर के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो क्या इसमें आपकी योग्यता चाहिए होगी, चलिए उसके बारे में भी हम आपको जानकारी दे देते हैं। तो जो भी इच्छुक अभ्यर्थी आंगनवाड़ी सुपरवाइजर भर्ती के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उनकी योग्यता ग्रेजुएशन होनी चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों, ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन तो उनकी योग्यता होनी चाहिए, साथ में एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। यह एक्सपीरियंस केवल सुपरवाइजरों के लिए मांगा गया है। उनको दोस्तों एक साल का, दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तभी वह सुपरवाइजर की नौकरी को प्राप्त कर पाएंगे और उनको योग्य माना जाएगा। इसमें दोस्तों आप ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर पाएंगे। साथ ही आपको बताना चाहेंगे कि महिला एवं बाल विकास विभाग की तरफ से कुल 3500 पदों पर यह भर्ती कराई जाएगी। इसमें 2422 पद सुपरवाइजर के होंगे और एक हज़ार चौवन पद क्लर्क के होंगे। ठीक है दोस्तों, कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। वहीं मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि यह भर्ती अगस्त माह में कराई जा सकती है। यानी दोस्तों, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसका रिलीज नहीं हुआ है, जो हम आपको जानकारी दे रहे हैं। यह एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक दे रहे हैं। मीडिया मीडिया रिपोर्ट के हवाले से पता चला है कि दोस्तों यहाँ पर जो भर्ती होने वाली है वह सुपरवाइजर और क्लर्क की जल्द ही भर्ती कराई जाएगी। और यह भर्ती दोस्तों अगस्त माह में कभी भी हो सकती है।
अब यह किन ज़िलों में होने वाली है, चलिए उसके बारे में भी आपको जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर यह भर्ती किन ज़िलों में होने वाली है उसके बारे में हम आपको बता दें। दोस्तों, यह सुपरवाइज़र की भर्ती उन्हीं ज़िलों में कराई जाएगी जिन ज़िलों में सुपरवाइज़र की रिक्तियाँ खाली होंगी, ठीक है ना। यानी कि अगर आपके ज़िले में सुपरवाइज़र के पद खाली हैं तो आपके ज़िले में यह भर्ती कराई जाएगी। अगर सुपरवाइज़र के पद आपके ज़िले में खाली नहीं हैं, पहले से ही वह सभी पद भरे हुए हैं, तो आपके ज़िले में भर्ती नहीं कराई जाएगी। वहीं दोस्तों, क्लर्क की भी यही बात है कि अगर आपके ज़िले में क्लर्क की जो पद हैं वह खाली हैं, रिक्तियाँ खाली हैं, तो आपके ज़िले में, आपके कस्बे में, आपके गांव में भी यह पद कराए जाएंगे अगर रिक्तियाँ खाली हैं। अगर इन पदों पर दोस्तों आपके ज़िले में, कस्बे में या फिर गांव में रिक्तियाँ खाली नहीं हैं तो दोस्तों आपके गांव में, ज़िले में, कस्बे में यह भर्ती नहीं कराई जाएगी। तो आप किस ज़िले से हैं, किस कस्बे से हैं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आपके ज़िले में रिक्तियाँ खाली हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। आपका कौन सा ज़िला है तब भी दोस्तों आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि आने वाली भर्ती दोस्तों और भी बड़ी संख्या में होने वाली है। यानी कि आपको पता ही होगा कि तिरपन हज़ार पदों पर जो भर्ती कराई गई थी वह सरकार द्वारा कैंसिल की कर दी गई थी, लेकिन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक पता चला है कि दोस्तों यह भर्ती भी जल्द ही होने वाली है। तो आप अपने ज़िले का नाम ज़रूर बताइएगा। जिस भी ज़िले में भर्ती कराई जाएगी उस ज़िले की जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से तुरंत प्रोवाइड करा दी जाएगी। कोई भी सवाल सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। आपसे हम छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करेगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिएगा ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। अब चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, नई भर्ती के साथ। दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।